बिहार इस वक्त हेट वेव और लूसे पर इश्रान है बरदी गर्मी और चिजलाती धूप ने जन जीवन को प्रभावित कर दिया है इसके कारण हुई कई लोगों ने तो अपनी जान भी कवा दी है बिश्रान गर्मी को देखते हुए पाटना जिला प्रश्वासन अब हरकत में आगिया है पाटना डियम ने सदर अस्पताल गुरुगोविंद सिंग का निरिच्छन किया है डियम ने अस्पताल में मौजूद व्यवस्थाओं को देखा है और पाटना डियम के इस ओचक निर बुखार से बचने के लिए यहां पर क्या विवस्था है उसको हमने देखा है कि अधिके हीट वेव लूज आई एस जई चमकी बुखार की तैयारियों के लिए यह विजित यहां पर किया गया है अलग वार्ट जो है गुरुगोविंद सिंग हॉस्पिटल में यहां पर ब बच्चों है उनके के लिए जो वाड बनाया गया उसका एक इनिन दिरिक्शन किया गया है कुछ कमिया भी पाई गई है पंखे कुछ कम चल रहे थे उसका भी डिरेक्शन दे दिया गया है एसी भी कुछ जगा पर मालपंचनिंग था दवाईयों का डिस्टिबूशन हमने जो डिस्टिबूशन सेंटर है बीमस आइसल की दवाई यहां पर बट रही थी जो स्कीन डिसीजस है गर्मी के कारण उसके पेशन थोड़े से संख्याय आप ज्यादा दीक रही है बाकी जो है वारेस और अन्य जो दवाईया है जो लूज के लिए होती है डाइरिया के लि हीट वेव के कारण दोनों की मौत हुई दोनों मृतकों के बारे में सदर हस्पताल में तैनात डॉक्टर रजनीस कुमार ने बताया है कि दोनों के मौत लू के कारण हुई है बिहार में भीशल गर्मी का जा एक और कहर जारी है तो वहीं कई जिलों में पारा 45 डिगरी के प कार जारी है तो एक तो साथ एक तो होंगे लगभग 62 साल के और एक उम्र के बन्चा चोहतर साल के अने क्या लग रहा था जबने हीट वेब के वज़े से हीट श्टॉक हुआ है और एक उम्र के वज़े से भी अपको मौर्वीडिक पंडिशन भी उनके साथ था जिसके वज तो अभी दो लोग कही देथ हुई है आज ब्राउट डेड में और कुछ भरती भी हुए है जो के ठीक हुए है